हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं Bharat Sanchar Nigam Ltd के बारे में, जिसे कि आप सभी लोग शॉर्ट फॉर्म में BSNL के नाम से भी जानते हैं। अभी दोस्तों रिसेंटली ये जो कंपनी है काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रही है, लोग इस कंपनी के बारे में बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं और बहुत सारे लोग इस कंपनी का शेयर भी खरीदना चाहते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आप इस कंपनी का शेयर किस तरीके से खरीद सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि आखिर जो कंपनी है चर्चा के अंदर क्यों आई है। तो आप सभी को पता होगा कि जियो, एयरटेल और वीआई इन तीनों ही कंपनियों ने अपने जो टैरिफ प्लान है इनको बढ़ा दिया है। जब से दोस्तों इन तीनों कंपनियों का टैरिफ प्लान बढ़ गया है तब से जो भी कस्टमर है उन सभी का जो ध्यान है BSNL की तरफ डाइवर्ट हो गया है और बहुत से लोगों ने अपना कनेक्शन BSNL के अंदर कन्वर्ट भी कर लिया है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो कंपनी है BSNL, इसके अंदर 100% जो शेयर होल्डिंग है फिलहाल गवर्नमेंट की है और अभी ये कंपनी share market में लिस्ट नहीं है। तो दोस्तों जब कभी भी ये कंपनी share market में लिस्ट होगी उसी टाइम पर आप इस कंपनी के शेयर परचेज कर सकते हैं। हालांकि अभी हमारे पास में ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है कि ये कंपनी share market के अंदर लिस्टेड होने वाली है या फिर नहीं होने वाली है, लेकिन जैसे ही कोई न्यूज़ आएगी मैं आपको मेरे वीडियो के माध्यम से ज़रूर बता दूंगा। तो फिलहाल तो आप इस कंपनी का शेयर नहीं खरीद सकते हैं। अभी दोस्तों एक और न्यूज़ आई है कि जो कंपनी है BSNL ये टाटा ग्रुप के साथ में एक बहुत ही बड़ी डील करने जा रही है। अब दोस्तों देखने वाली बात यह है कि क्या इस डील से BSNL को या फिर टाटा ग्रुप को कोई फ़ायदा होता है या फिर नहीं होता है। बाकी दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताइए कि अगर BSNL का share market के अंदर लिस्ट होता है तो क्या आप इस कंपनी का शेयर परचेज करना पसंद करेंगे या फिर नहीं करेंगे। बाकी किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने financial adviser की सलाह ज़रूर ले लें और ख़ुद भी एक बार डिटेल में अच्छे तरीके से रिसर्च और स्टडी ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नए वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।